Hello friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज trace करने का एक इतना इजी तरीका मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ, जिससे आपको ना ही किसी printout की ज़रूरत है, ना ही कहीं ड्रॉ करने की ज़रूरत है, और बस आपके फ़ोन से आपका काम चल जाएगा। तो किस तरह से होगा पूरी video ध्यान से देखिएगा, मैं आपको एक एक स्टेप क्लियर करूँगी। कोई भी प्रमोशनल video ये नहीं है, सिर्फ मैं इसको यूज़ करती हूँ, मुझे आसानी लगी है, इसीलिए मैं आप सबके लिए ये जो video है लेकर आई हूँ। क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें ना बहुत आसान कर देती है हमारे काम को, नहीं तो कई बार हम इसी आलस में बैठ जाते हैं कि अब trace करना पड़ेगा, और trace करना जो है ना उसको सबको डर लगता है, क्योंकि कहीं से थोड़ा सा टेढ़ा हो गया या कोई छोटा कोई बड़ा हो गया तो पूरा डिज़ाइन ख़राब हो सकता है। लेकिन मेरे तरीके में ऐसा कुछ नहीं होगा। तो चलिए video देखते हैं, लेकिन पहले video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा video को। ये video बहुतों के लिए हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं video में।
सो फ्रेंड्स, ये वो फ़ोन है जिससे मैं video बनाती हूँ। तो देखिए ये वो ऐप है, paper copy नाम की ऐप है। और देखिए ये डिज़ाइन या ये डिज़ाइन जो भी आप बनाना चाहते हैं तो इस तरह से ये पूरा फॉर्मेट आपको देते हैं, मतलब ट्यूटोरियल होता है कि कैसे आपको जो है वर्क करना है। तो जो डिज़ाइन है मैं ये कुछ ऐसा बनाने वाली हूँ, Silk Painting के लिए बहुत यूज़फुल है। हालांकि आप तो जो, जो भी trace करते हैं ना वो किसी भी उससे कर सकते हैं, मतलब ट्रेसिंग बना सकते हैं। तो ये जो डिज़ाइन है ये हम बनाएंगे, कलर कॉम्बिनेशन वो लेंगे, इसलिए मैंने दोनों को सेव किया था। तो इस डिज़ाइन में आप इसको कितना भी जूम कर सकते हैं, वन थाउजेंड परसेंट से ज़्यादा ये जूम हो सकता है। जितना आपको करना है उतना करने के बाद जो नीचे लॉक का ऑप्शन है ना, जहां मैंने टैप किया, मैं आगे फिर दिखाऊंगी आपको, वहाँ पर इसको क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप इस पर उंगली फेरें या फिर आप पेन चलाएं, आपका डिज़ाइन कहीं नहीं हिलेगा, बशर्ते आपका जो नीचे हमारा जो कीपैड होता है ना, जहाँ पर स्लाइड का ऑप्शन होता है, वहाँ आपका फिंगर ना टच हो जाए, तो थोड़ा सा बस उसका ध्यान रखिएगा। और देखिए इस तरह से आपको बिल्कुल ये डायरेक्ट आप कपड़े पर भी trace कर सकते हो, ट्रेसिंग भी बना सकते हो, पेपर पर भी trace कर सकते हो। तो देखिए इस तरह से जो है हमें जो हमारी लाइंस है उनके ऊपर वर्क करना है और उनके ऊपर जब हम वर्क करेंगे इजीली, देखिए यहाँ पेन थोड़ा सा धोखा दे रहा था लेकिन कोई बात नहीं, आपको समझ में अच्छे तरह से आ रहा होगा। जो लाइंस हैं उन लाइंस पर आप अच्छे से जो है अपने पेन से वर्क कीजिए।
बहुत इजीली आपका जो डिज़ाइन है वो trace हो जाएगा। अगर इससे भी बड़ा आप चाहते हैं तो आप इसको और भी जूम कर सकते हैं और छोटा चाहते हैं तो आप इसको थोड़ा छोटा रख सकते हैं। और लाइन टू लाइन trace करने के बाद जो Silk Painting है उसमें तो आसानी होगी ही होगी, क्योंकि वहाँ हमें गुट्टा लाइनर जो यूज़ करना है वो लाइंस पर ही यूज़ करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा भी हमारा इधर उधर हो जाएगा तो वो हमारा जो डिज़ाइन है वो ख़राब हो सकता है। तो ये देखिए इस तरह से आपका जो डिज़ाइन है वो आपके अकॉर्डिंगली बनता चला जाएगा। कोई भी मोटिव कहीं से भी आप डाउनलोड कीजिए अपने फ़ोन में, paper copy नाम है इस ऐप का, paper copy. तो देखिए अब नीचे मेरा हाथ लगा तो वो गया, लेकिन वो वहीं का वहीं रहेगा, आपका डिज़ाइन एज it is, उसका कुछ भी नहीं होगा। और जब आपको इसको थोड़ा सरकाना है तो जो साउंड का बटन होता है ना, लो या मीडियम यानी कि कम या ज़्यादा करते हैं, तो किसी भी साइड से आप उसको प्रेस कर दीजिए एंड then फिर वो फिर से आपका वर्क करने लगेगा और लॉक हो जाएगी स्किन जब आप जब उस लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो अब जब आपको डिज़ाइन आगे trace करना है तो जो लास्ट पेटल आपकी बनी थी ना, वो पेटल के ऊपर पेटल रख लीजिए एंड then आप उसके बाद का जो आपने trace नहीं किया है वो डिज़ाइन आप बनाते जाइए। इस तरह से जो आपका डिज़ाइन है वो बिल्कुल एक्यूरेट बनेगा और उसमें कहीं से भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, किसी printout की ज़रूरत नहीं है, किसी भी चीज़ की आपको यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत इजी तरीका मैं आप सबके लिए ढूंढ कर लाई हूँ। मैंने अभी ये कुछ ही जगह यूज़ किया है, मैं डायरेक्ट कपड़े पर भी इससे करती हूँ जब trace मुझे करना होता है, और मैं इस तरह से ट्रेसिंग भी बना लेती हूँ। और आपको ना तो कहीं से ट्रेसिंग ख़रीदने की ज़रूरत है फ्रेंड्स, इतना इजी मेथड होने के बाद आपको ज़रूरत ही नहीं आप कहीं से ट्रेसिंग करें। और रही बात इसमें पियर्सिंग की, यानी कि जो छेद करते हैं हम, वो भी आपको पेन मिलता है एक पियर्सिंग पेन के नाम से अमेज़ोन पर भी अवेलेबल है और आपको इंस्टाग्राम पर भी बहुत सारे पेजेस हैं जहाँ मिल जाएगा, वो आप मंगा सकते हैं। तो वो भी ये जो आपकी लाइन है इन पर चलाएंगे तो वो भी आपका बहुत काम इजी करेगा। अब देखिए जो लास्ट पेटल है उसी के अकॉर्डिंगली रखा है, ये थोड़ा सा आपको टेढ़ा दिख रहा है, लेकिन ये जो है कैमरे का एंगल है, अदरवाइज़ थोड़ा सा मतलब आप अपना मैनेज करके इसको इस तरह से पूरा डिज़ाइन आप trace कर लीजिए। पेपर पर भी trace कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद आप अगर इसके नीचे Fabric के ऊपर कार्बन paper रखेंगे और कार्बन paper के ऊपर ये डिज़ाइन रखेंगे तो बहुत इजीली आप trace कर पाएंगे। आपका जो डिज़ाइन है इजीली आपके Fabric पर आ जाएगा। और अगर आपका कोई ऐसा Fabric है जिस तरह से कॉटन है या कुछ और है, तो आप उसको जो है इजीली आप कर सकते हैं, क्योंकि कॉटन पर तो पेन या पेंसिल से आप डिज़ाइन बनाएंगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिल्क पर थोड़ा सा स्प्रेडिंग का रहता है क्योंकि हमें फिर उसके ऊपर भी वर्क करना है, तो कहीं शेड ना चेंज हो जाए, इसीलिए थोड़ी सी सावधानियों की ज़रूरत पड़ती है। सो, ये जो वीडियो है आप सबके लिए बहुत यूज़फुल है और इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। paper copy app है और आप कहेंगे तो मैं इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। तो जो मेरी Fabric Painting बिजनेस की प्लेलिस्ट है वो लेफ़्ट साइड में है और Fabric Painting सीखने की प्लेलिस्ट राइट साइड में है। ज़रूर क्लिक कीजिएगा, हेल्प मिलेगी। और हाँ, ये ज़रूर यूज़ करके देखिएगा और मुझे बताइए।